आज का वरदान श्रेष्ठ कर्म द्वारा दुआओं का स्टॉक जमा करने वाले चैतन्य दर्शनीय मूरत भव। आइए इस वरदान का स्वरूप बने। ओम शांति। संगम युग का ये मेरा जन्म सर्वश्रेष्ठ, सर्वोच्च ब्राह्मण जन्म है। इस सृष्टि ड्रामा के आदि से अब तक भिन्न भिन्न जन्मों में कभी मुझे देवात्माओं का संग मिला, कभी धर्मात्माओं का, कभी महान आत्माओं का, तो कभी पुण्य आत्माओं का, पापात्माओं का भी अनुभव कलयुग के अंत तक मैं कर चुकी हूँ। पर स्वयं परम पिता परमात्मा का इतना समीप साथ कि जब वो मेरा मात पिता बंधु सखा बन गया, मेरे हर पल का साथी बन गया, ये अद्वितीय अनुभूति न कभी हुई और न ही संगम के अलावा किसी जन्म में होगी। अब मैं हर पल हर श्वास एक बाबा की याद में अपने मन को डुबोए रखते हो। बुद्धि में उन्हीं की श्रीमत को इतना धारण कर भरपूर करते हो जो हर कर्म स्वतः ही ईश्वरीय ज्ञान अनुरूप होता है। श्री श्री की श्रेष्ठ डायरेक्शन अनुसार ही मैं बाबा की इस देह द्वारा, इन कर्मेंद्रियों द्वारा हर कर्म करती हूँ। ईश्वरीय दृष्टिकोण से, आत्मिक भाव से हर दृश्य को, प्रत्येक मनुष्य आत्मा को देखती हूँ। वृत्तियों से शुभ भावनाओं की, श्रेष्ठ कामनाओं की, कल्याण की खुशबू फैलाती हूँ। मन में श्रेष्ठ संकल्प उत्पन्न कर सर्व का कल्याण करती हूँ। मनसा सेवा से कमजोर आत्माओं को शक्तियों का दान करती हूँ। हाथों से ऐसे कर्म करती हूँ जो आत्माएं मेरे अंदर समाये परमात्मा गुणों से स्वयं को भी गुणवान बना लेती हैं और उनके मुख से स्वतः मेरे प्रति शुभ बोल निकलते हैं कि वाह, यह तो बहुत अच्छे हैं। अनुभव करें कैसे परमात्मा मुझे साधारणता से उठाकर श्रेष्ठ बना रहा है, अपने समान गुणों की साक्षात मूर्ति बना रहा है। मैं सदा हर आत्मा को दुआएं देती हूँ, सबका भला हो, सब सुखी रहे, सब बाबा के बच्चे बनकर शक्तिशाली और मीठे बन जाएं। फील करें ईश्वरीय प्राप्तियों से भरपूर होती आत्माओं को, उनकी आंतरिक खुशी को और उनके मन से निकलती दुआओं को। बाबा की याद में किया गया मेरा एक एक कर्म न केवल वर्तमान में मुझे दर्शनीय मूर्त बना रहा है, अपितु भक्ति मार्ग में हमारे यादगार जड़ चित्रों के माध्यम से भी आत्माओं को दुआएं दिला रहा है। महसूस करें दुआएं देने और लेने के इस महत्व को, और खुले दिल से ईश्वरीय दुआओं के स्टॉक को सब आत्माओं में बांटते जाएं। जन्म जन्म की प्रारब्ध बनाते जाएं। ओम शांति।